Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइज आज की इस वीडियो में हम अपना banking chapter स्टार्ट कर रहे हैं जो कि macro economics आपकी बुक से है, चैप्टर नंबर 6, राइट। इसमें गाइज आज हम commercial bank को देखेंगे, कौन से commercial bank होते हैं, इनके फंक्शंस क्या हैं वो बहुत थोड़े से देखेंगे क्योंकि फंक्शंस इसके हट चुके हैं आपके सिलेबस में से। तो हम एक ऊपरी तौर पर इसे देखेंगे ताकि हमें पता चल सके commercial bank कैसे काम करता है और आरबीआई से ये किस तरीके से अलग होता है। तो गाइस commercial bank एक्चुअल में होता क्या है, लेट सपोज कि एक commercial bank है, ठीक है। अब वो क्या काम करता है, क्या वो हमारी सेवा करने के लिए आया है? तो गाइस वो सेवा करने नहीं आया, उसका मेन मकसद क्या होता है, प्रॉफिट अर्न करना, राइट। आप लोगों के आसपास एचडीएफसी बैंक आपको दिखता है, एक्सिस दिखता है, आईसीआईसीआई दिखता है और भी बहुत सारे बैंक हैं, राइट। वो सब प्रॉफिट कमाने के लिए आते हैं, लेकिन कैसे प्रॉफिट कमाते हैं, हम ही से वो लोग पैसा लेते हैं। जैसे कि अगर सपोज करो ये कोई एक पर्सन है, वो अपने दस हज़ार रुपये डिपॉजिट करके आया बैंक में, ठीक है। हम बहुत ज़्यादा यू नो पता सेविंग पर चलते हैं ना कि डिपॉजिट करना है बैंक में, पैसा होना चाहिए, लाखों करोड़ों होना चाहिए, हम जाके बैंक में डिपॉजिट करते हैं, ठीक है। अब हम ही में से कोई लोग होते हैं जिनको क्या चाहिए होता है, लोन चाहिए होता है। तो बैंक के पास जब ये दस हज़ार रुपये इस पर्सन से आ जाता है तो बैंक इसे लोन दे देता है। जब इसे लोन देता है तो इससे काफ़ी high rate of interest charge किया जाता है, लेट सपोज ट्वेल्व परसेंट, ठीक है। अब ये ट्वेल्व परसेंट इससे इंटरेस्ट लेगा और इसको जो इंटरेस्ट देगा सिक्स परसेंट देगा, यानी कि ट्वेल्व में से अगर ये इसका सिक्स परसेंट इंटरेस्ट इसको दे भी देता है डिपॉजिटर को, तो भी सिक्स परसेंट वो अर्न कर लेता है। इसी तरीके से गाइस पूरी डीलिंग करी जाती है, यानी कि जितने डिपॉजिट है, सिर्फ एक डिपॉजिटर नहीं होता, बहुत सारे लोग हैं जो बैंक में अपना पैसा जमा कराते हैं, कैश में घर में तो उतना पैसा नहीं रख सकते तो बैंक में कराते हैं, और वही बैंक क्या करता है, आगे लोन देता है और उस पर high rate of interest charge करके उनमें से थोड़ा सा इंटरेस्ट डिपॉजिटर्स को दे देता है, बाकी उनकी इनकम है। और अगर तो भी पैसा बच जाता है कि लोन से भी, अगर हमारे को ऐसा है कि लोन भी हमने दे दिया फिर भी पैसा बैंक के पास है, तो बैंक उसकी इन्वेस्टमेंट्स करता है। सो commercial bank, कोई भी कोई भी commercial bank गाइस, उसका नाम ऐसा है कमर्शियल, यानी कि वो बाहर आ रहा है कॉमर्स के पर्पस से, ट्रेड के पर्पस से, तो वो सर्विस मोटिव से नहीं आ रहा। जनरली लोगों को लगता है बैंक हमारी सेवा के लिए बने हैं, सेवा के लिए नहीं बनेगा, इस प्रॉफिट कमाने के लिए बने हैं। इज एन इंस्टीट्यूशन, क्या है वो, एक इंस्टीट्यूशन है which perform the function of, क्या फंक्शन परफॉर्म करता है, एक्सेप्टिंग डिपॉजिट, जो मैंने आपको बताया, ग्रांटिंग लोन, लोन देता है, making investment with the aim of earning profit, और इन्वेस्टमेंट्स करता है ताकि वो प्रॉफिट अर्न कर सके। तो ये होते हैं गाइस commercial bank. इसके जो फंक्शंस है गाइस, इसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो कि आपके सिलेबस में इस समय पर नहीं है।
अगर आने वाले टर्म में होंगी तो मैं ऑफकोर्स उन पर अलग से वीडियो बनाऊंगी, लेकिन हमें पता होना चाहिए एक्चुअल में आ, क्या काम है एक शॉर्ट व्यू में कि क्या काम commercial bank करता है। सो गाइस उसके काम दो पार्ट्स में डिवाइड किए जाते हैं, प्राइमरी एंड सेकेंडरी। प्राइमरी में वो क्या करता है जो मैंने आपको बताया, एक्सेप्ट करता है डिपॉजिट, हम हम उसके बैंक में जाके पैसा जमा कराते हैं, एंड एडवांसिंग लोन, वो लोन देता है। पहला सबसे मेन इंपॉर्टेंट काम वो ये करता है। सेकेंडरी में वो बहुत सारे काम करता है, ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी, यानी कि काफ़ी सारी कंपनीज को बेनिफिट होता है कि वो अपने बैंक से ज़्यादा पैसा विड्रॉ कर सकते हैं, यानी कि चेक इशू कर लेते हैं कई बार। एजेंसी फंक्शन, हमारे बेसिस पे देखो हमारी ईएमआई पे करते हैं, हमारे क्या कहते हैं लोन के अमाउंट, जैसे किसी अगर किसी और से डीलिंग है, होम लोन चल रहा है आपका, कार लोन चल रहा है, तो आपका बैंक उसकी पेमेंट ऑटोमेटिकली कर देता है। तो ये सारे एजेंसी फंक्शंस भी करता है, हमें लॉकर फैसिलिटी प्रोवाइड करता है। तो ये अदर फंक्शंस में आ जाते हैं, सेकेंडरी फंक्शंस में जो बैंक हमारे लिए करता है। सो, बैंक के बहुत सारे काम हैं गाइस, हालांकि आपके सिलेबस से नहीं है तो हमें सिर्फ अभी इतना पढ़ना है। और क्यों इतना भी पढ़ना है, क्योंकि अभी हमें commercial bank किस तरीके से क्रेडिट क्रिएशन करता है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है class 12th का, उसे समझने के लिए हमें इतनी चीज़ें आनी चाहिए, एटलीस्ट ये कंसेप्ट हमारा क्लियर होना चाहिए। तो गाइज आई होप आपको ये वीडियो समझ आई होगी और नेक्स्ट वीडियो में गाइज हम लोग क्रेडिट क्रिएशन करेंगे। अगर आपका कोई भी डाउट है आप इंस्टाग्राम पर मेरी आईडी है tabita massey पूछ सकते हो। Thank you.